आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question है हमारे पास the solution of the equation dy by dx equal to y square minus y minus two upon x square plus two x minus three is. इसका मतलब आपको क्या करना है यहाँ पर, ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है ना, इस डिफरेंशियल इक्वेशन में सिंपल आपको इसको सॉल्व करना है और आंसर चेक करना है। तो आपके पास जब आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखते हैं तो ये आपके पास first order first degree differential equation. First order first degree differential equation को सॉल्व करने में जो मेथड्स हमारे पास है उनमें फर्स्ट मेथड आता है वेरिएबल सेपरेबल। तो यहाँ हम वेरिएबल सेपरेट कर पा रहे हैं क्या? बिल्कुल कर पा रहे हैं ना। वेरिएबल सेपरेट करने का मतलब है y वाली जितनी भी टर्म आपके पास है वो dy के साथ आ जाए, तो आप आ रही है क्या? देखें बिल्कुल आप आ रही है। ये y वाली टर्म्स जो है dy के साथ आ गई और x वाली टर्म्स जो है वो dx के साथ। तो ये जो LHS में आपके पास dx है इसको मैं RHS में लेके गया, तो dx upon x square plus two x minus three ये बचता है। वेरिएबल सेपरेट होने के बाद आप क्या करते हैं, वेरिएबल सेपरेट हो गया, इसके बाद हम क्या किया करते हैं, यहाँ पर इंटीग्रेशन करते हैं। तो इंटीग्रेशन अगर मुझे यहाँ पर करना है तो उससे पहले मुझे इसको थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा। तो सॉल्व करने के लिए हम इसको फॉर्म बनाते हैं जहां पर आप इंटीग्रेशन कर पाए। तो देखिए डिनोमिनेटर में आपके पास ये जो चल रहा है वाई स्क्वायर माइनस वाई, यहाँ हम क्या करेंगे, इसको होल स्क्वायर बनाएंगे। तो होल स्क्वायर बनाने के लिए आप क्या करते हैं, जो y की वन पावर आपके पास चल रही है इसका मल्टीपल, इसका मल्टीपल है माइनस वन, इसका हाफ आप देखेंगे तो इसका हाफ होगा माइनस वन बाई टू और उसका स्क्वायर आप करेंगे तो उसका स्क्वायर होगा आपके पास वन बाई फोर। तो इसका मतलब ये जो आपके पास है इसको आपको ऐड करने की रिक्वायरमेंट रहेगी। फिर से रिपीट कर देता हूं मैं, y के मल्टीपल के हाफ का स्क्वायर, तो माइनस वन का हाफ था माइनस वन बाई टू, उसका स्क्वायर होता वन बाई फोर। अगर आप इसको ऐड कर देते हैं तो ये कंप्लीट होल स्क्वायर बन जाता है, ठीक है। तो ऐड किया है तो इसका मतलब आपको इसको यहाँ पर सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। तो ये मैंने माइनस वन बाई फोर भी किया और माइनस टू जो पहले से चल रहा था वो तो है ही सही, क्लियर। सेम यही कंसेप्ट हम आर एच एस में भी अप्लाई करेंगे। तो x square plus two x, हाँ यहाँ पर देखें आप x का मल्टीपल है टू, इसका हाफ है वन और उसका स्क्वायर है वन, तो वन का स्क्वायर वन ही होगा। तो इसका मतलब वन की आपको रिक्वायरमेंट थी तो आपने वन ऐड किया, तो वन ऐड करेंगे तो वन सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा आपको, तो वन मैंने सब्ट्रैक्ट भी किया, क्लियर। इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। ऐसा करने से ही जो कंसेप्ट आपने यहाँ डिनोमिनेटर में अप्लाई किया है इससे आपके पास ये होल स्क्वायर बन जाता है। तो ये जो है आपके पास होल स्क्वायर बन चुका है यहाँ पर y minus one by two whole square minus two और माइनस वन बाई फोर, इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा आपके पास minus nine by four, clear. R H S की अगर हम बात करें तो डी एक्स अपॉन ये आपके पास एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बन रहा है, a plus b whole square आपने पढ़ा होगा, a square plus two a b plus b square, और माइनस वन और माइनस थ्री आपके पास बन जाएगा यहाँ पर माइनस फोर, क्लियर।
अब देखें आप, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इंटीग्रेशन का फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले थोड़ा सा अगर आपको इसको और अरेंज करना है तो अरेंज कर लें आप। ये आपके पास y minus one by two whole square minus nine by four है तो नाइन बाई फोर को हमने three by two whole square ऐसा नोट किया। आर एच एस में आपके पास d x upon x plus one whole square, four जो आपके पास था इसको भी हमने टू स्क्वायर नोट किया। अब यहाँ पर आपके पास ये फॉर्मूला बन जाता है। देखिए मैं आपको फॉर्मूला एक बार बता देता हूँ कि क्या फॉर्मूला है और उसके बाद हम आंसर चेक करेंगे, ठीक है। तो इंटीग्रेशन के लिए आपके पास ये जो पार्ट चल रहा है इसका फॉर्मूला जो है इससे रिलेटेड फॉर्मूला होता है हमारे पास d x upon x square minus a square. तो ये फॉर्मूला होता है वन बाई टू है लॉग, ठीक है। पहले आपके पास आएगा यहाँ पर x माइनस ए और अपॉन में आएगा आपके पास x प्लस ए, ठीक है, प्लस कांस्टेंट। तो यहाँ पर आप यही करते हैं, इंटीग्रेशन आपने अप्लाई किया दोनों ही टर्म में, तो देखते हैं एल एच एस जो आपके पास चल रहा था इसका इंटीग्रेशन आप करेंगे तो वन अपॉन टू है, तो टू ए, ए चल रहा है थ्री बाई टू, ए कितना चल रहा है हमारे पास three by two, log x minus है तो x की जगह है y minus one by two, minus है मतलब minus three by two upon x तो y minus one by two है ना। आपके पास देखिए आप x की जगह क्या है y minus one by two है तो वही नोट किया हमने, ठीक है, और आपके पास प्लस है तो plus three by two, clear. और आर एच एस में सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा तो वन अपॉन टू है तो ए की जगह टू है यहाँ पर लॉग है ना, इसमें ये देखें आप इसको, इसमें अप्लाई कर रहे हैं फॉर्मूला, हाँ x माइनस ए तो x है आपके पास x प्लस वन और a की जगह चल रहा है आपके पास टू, अपॉन में x प्लस है तो x प्लस वन और प्लस टू, क्लियर। इसके साथ आप क्या करेंगे यहाँ पर, ये आपने कांस्टेंट अप्लाई किया, इसके साथ देखो आप क्या कर सकते हैं, लॉगरिथमिक में चल रहा है तो लॉग सी ले सकते हैं, और साथ के साथ आप एक बार ऑप्शन भी चेक कर लें तो ऑप्शन में क्लियरली हमको पता लग रहा है कि सी ले रखा है, सिंपल लॉग में आंसर देना, तो मैंने क्या किया यहाँ पर है ना, ऑप्शन से चेक करते हुए यहाँ पर सी ले लिया, ठीक है। अब आप देखें और इसको हम आगे सॉल्व करते हैं, टू से टू कैंसिल हो गया आपके पास, तो ये वन बाई थ्री बनता है लॉगरिथमिक। हाँ इसको सॉल्व करें minus one by two minus three by two, तो ये आपके पास माइनस फोर बाई टू मतलब माइनस टू बनेगा, तो y माइनस टू अपॉन इसको देखें plus three by two minus one by two, तो प्लस आपके पास टू बाई टू मतलब वन बनेगा, क्लियर। ये आपके पास one by four log x minus two और प्लस वन, ये माइनस वन बनता है और डिनोमिनेटर में बन रहा है x plus c plus c, clear. इस ऑप्शन को आप चेक कर लें यहाँ पर और देख लें आपके पास आंसर क्या होगा। तो वन बाई फोर नहीं है, है ना, वन बाई थ्री चल रहा है आपके एल एच एस में, तो वन बाई थ्री मैच हो रहा है log y minus two upon y plus one, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। आर एच एस भी एक बार चेक कर लें, one by four log x minus one upon x plus three, तो यही आपके आर एच एस में दिख रहा है, इसका मतलब option number one is correct option.
Class 6 से 12 से लेके NEET IIT JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।